सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को और बेल आइकन ज़रूर दबाएं।
बंधुओं, आपको नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। 2020 आपके लिए सुख संपन्नता और खुशियां लेकर आए। इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं वृषभ राशि के महाराशिफल के बारे में दिनांक 1 जनवरी 2020 से लेकर 7 जनवरी 2020 तक। बंधुओं, वृषभ राशि वाले जितने भी लोग आपकी जान पहचान में हैं उन सब के साथ इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर करें। वृषभ राशि के और भी वीडियोस पाने के लिए Deshi Bhakti चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। इन दिनों की शुरुआत में चंद्र आपकी राशि के नवम भाव में होगा, जिसके बाद वो गोचर करते हुए आपके दशम, एकादश और उसके बाद सप्ताह के अंत में आपके द्वादश भाव में विराजमान हो जाएगा, जिसके चलते आपको इन्हीं भाव का फल पूरे सातों दिनों में मिलता रहेगा। जिस वक्त इन दिनों की शुरुआत में चंद्र आपके नवम भाव में होगा, उस वक्त आपका रुझान धर्म और आध्यात्म की ओर अधिक बढ़ सकता है, जिसके चलते आप धार्मिक क्रियाकलापों में बढ़ चढ़कर भाग लेते दिखाई देंगे। आपका मन इस समय दान पुण्य में भी लगेगा और आप गरीबों को दिल खोलकर दान भी करेंगे। इसके बाद चंद्र आपके दशम भाव में विराजमान हो जाएगा, जिससे आपको करियर और कार्य क्षेत्र से जुड़े फल मिलेंगे। इस समय आपका मन अपने काम में अधिक लगेगा, जिससे आप अपने मन को भ्रमित ना होने देते हुए अपने कार्य पर ही केंद्रित रहेंगे और सफलता हासिल कर पाएंगे। अपने काम के प्रति आपकी श्रद्धा को देखकर आपके सहकर्मी आपकी तारीफ करेंगे और आपकी तरह बनना चाहेंगे। आपके इस स्वभाव के कारण आपको अपने वरिष्ठ अधिकारियों की सराहना मिलेगी, लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि वो हर समय आपके ऊपर नज़र बनाए हुए हैं। हालांकि आप हर कदम पर अपने कार्य क्षेत्र पर कामयाब जरूर होंगे। इसके बाद इन दिनों के मध्य में चंद्र आपकी राशि के एकादश भाव में गोचर कर जाएगा, जिसके चलते भाई बहन से चल रहा कोई पुराना विवाद इस समय खत्म हो जाएगा। इसके अलावा यदि उनसे किसी भी तरह की कोई बहस पूर्व में हुई थी तो वो भी इस समय सुलझ सकती है और आप दोनों को साथ में समय व्यतीत करने का अच्छा अवसर भी प्राप्त होगा। आप अपने भाई बहन से विचार विमर्श करते दिखाई देंगे और संभावना है कि आप उनसे कोई सलाह भी ले सकते हैं। इस समय आप खुद को अपने भाई बहन के बेहद करीब महसूस करेंगे। इसके बाद इन दिनों के अंत में चंद्र आपके द्वादश भाव में प्रवेश कर जाएगा, जिसके चलते आपके खर्चों में वृद्धि हो सकती है। इस समय आपको विदेश यात्रा पर जाने का अवसर तो मिलेगा, लेकिन इस यात्रा पर आपका अच्छा खासा धन भी खर्च हो सकता है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति प्रभावित होगी। इसलिए बेहतर होगा कि सही योजना बनाकर ही खर्चा करें। आपको ज़रूरतमंदों व गरीबों को अनाज का दान जरूर करना चाहिए। ये था वृषभ राशि का महाराशिफल। इसे ज़्यादा से ज़्यादा वृषभ राशि वाले बंधुओं के साथ ज़रूर शेयर करें। वृषभ राशि के और भी वीडियोस पाने के लिए हमारे इस चैनल Deshi Bhakti को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं।